नमस्कार साथियों, जैसे कि बाकी कई कई सारे कैंडिडेट जो थे एटॉमिक एनर्जी एजुकेशन सोसाइटी वाले, उनके लगातार क्वेरी आ रही थी कि सर इसके बारे में डिटेल एक वीडियो बनाई जाए कि skill test कैसे होता है और बाकी जितनी भी क्वेरीज होती हैं नॉर्मली, मतलब है ना कि क्वेश्चंस वगैरह की प्रैक्टिस तो हम कर लेंगे, तैयारी भी कर लेंगे, लेकिन मेनली हमें भी क्या चाहिए, गाइडेंस चाहिए कि बेसिकली होता क्या है। तो कोई नहीं, आज की वीडियो में हम आपके बारे में उसी बारे में बात करेंगे मेनली। सबसे पहले तो देखिए डॉक्यूमेंट्स की बात करते हैं तो एटॉमिक एनर्जी एजुकेशन सोसाइटी जितना क्लियर बात कोई नहीं बताता, इनके नोटिफिकेशन में हर एक पोस्ट के लिए बिल्कुल क्लियर बताया हुआ है कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता है और कौन कौन से डॉक्यूमेंट पे काम करना है। उसके बाद हम बात करते हैं एग्जाम की। तो ये पहली बार ऑनलाइन एग्जाम लेने जा रहे हैं। इससे पहले इनका जब भी एग्जाम होता था तो पेन पेपर मोड में होता था, ऑफलाइन एग्जाम होता था, लेकिन इस बार इन्होंने ऑनलाइन किया है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट किया है। इसमें भी कुछ डॉक्यूमेंट की जरूरत है, वो आप नोटिफिकेशन में देख लें एक बार को। जिस पोस्ट के लिए जिस डॉक्यूमेंट की जरूरत है उसकी बात की गई है, तो वो डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होगा। एडमिट कार्ड की दो कॉपी चाहिए होगी, दो फोटो चाहिए होगी। इसके अतिरिक्त D triple S P Delhi का जो बोर्ड है, इसने जब से ऑनलाइन एग्जाम लेना शुरू किया है, उसमें सबसे बड़ी जो समस्या आ रही थी वो समस्या ये आ रही थी कि इन्होंने जो पार्ट वाइज है, पार्ट वाइज रिस्ट्रिक्ट कर दिया था। जैसे किसी को हिंदी करना है ना तो पहले हिंदी कंप्लीट करके सेव करना पड़ेगा, तभी वो मैथ पे जा सकता है। फिर मैथ सेव करना, मतलब इसमें होता क्या था कि शुरू में कैंडिडेट जल्दी जल्दी कर लेता था, लास्ट में उसका टाइम बच जाता था। शुरू में उसने मैथ के क्वेश्चन छोड़ दिए, लास्ट में जो सीडीपी का सौ क्वेश्चन है उसने बहुत जल्दी कर लिया, तो उसका टाइम बाद में वेस्ट होता था। यहाँ पर वो चीज़ नहीं है, यहाँ पर आपको डाला गया है कि आप पूरा क्वेश्चन पेपर एक साथ दे सकते हैं, आ, देख सकते हैं, और जिस क्वेश्चन से जिस सेक्शन में जिस क्वेश्चन में आपका मन करे आप वहां से उस पर काम कर सकते हैं। तो ये काफ़ी एक अच्छी चीज़ है। इसके अतिरिक्त जिस क्वेश्चन को करना उसको आपको पता ही है क्या करना होता है कि सेव सेव करना है और नेक्स्ट करना है, अगला क्वेश्चन अगला सेक्शन अपने आप चलता रहेगा। दूसरी बात, इसमें हम बात करते हैं सिलेबस की। कई कैंडिडेट कह रहे थे कि सर इसका सिलेबस का क्या है, कैसा है। तो देखिएगा मेरे दोस्तों, एटॉमिक एनर्जी एजुकेशन सोसाइटी या कोई भी बोर्ड जो लगातार एग्जाम नहीं लेता है, कभी कभार वैकेंसी निकालती है और कभी कभार एग्जाम लेते हैं। इनका क्या होता है भाई, कोई सिलेबस नहीं होता, कोई पैटर्न नहीं होता। हालांकि इन्होंने अपने नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है जिस तरह से, और प्रीवियस ईयर पेपर जिस तरीके का है, दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर में क्या है कि आपका 10 मार्क्स का हिंदी, 10 मार्क्स का इंग्लिश ये भी दिखा हुआ है। लेकिन इस बार इन्होंने जो बात कही है नोटिफिकेशन में, वो ये कहा गया है कि 10 नंबर का जीके रहेगा। हालांकि मार्क्स इन्होंने डिस्क्लोज नहीं किए हैं, इन्होंने सिर्फ इतना कहा है जीके रहेगा, रीजनिंग रहेगी, न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी मैथ रहेगा इसमें। इसके अलावा टीचिंग मैथडोलॉजी सीडीपी नहीं पूछा जाएगा, पियाजे वाइगोत्स्की इन, इनके जो फैक्ट्स हैं वो नहीं पूछे जाएंगे, टीचिंग मेथड से क्वेश्चन रहेंगे। और सब्जेक्ट कंसर्न्ड पीजीटी का जो पोस्ट ग्रेजुएशन मास्टर्स लेवल के जो सब्जेक्ट हैं पीजीटी के लिए वहां से क्वेश्चन रहेंगे यूजीसी के सिलेबस में से। टीजीटी का जो ग्रेजुएशन लेवल का सब्जेक्ट है टीजीटी के लिए ग्रेजुएशन लेवल के सब्जेक्ट में से क्वेश्चंस रहेंगे यूजीसी के द्वारा जो सिलेबस डिसाइड किया गया, जिस मैथ, जैसे टीजीटी मैथ है तो मैथ का यूजीसी का जो सिलेबस है ग्रेजुएशन का उसमें क्वेश्चन रहेगा। इसी तरीके से पीआरटी की बात करें तो पीआरटी में उन्होंने लेवल नहीं बताया है, पीआरटी में लेवल नहीं बताया है कि पीआरटी में मान लीजिए सब्जेक्ट कंसर्न लिखा हुआ है तो मैथ में पीआरटी में मैथ कौन से लेवल का आएगा। तो देखिए ये अंडरस्टूड रहता है पीआरटी में जो भी मैथ होगा, इंग्लिश होगी, हिंदी, साइंस, ये सब टेंथ लेवल का रहता है, मैट्रिक लेवल का रहता है, इससे ऊपर नहीं जाएंगे। ठीक है। दूसरी बात, इसके बाद भी यदि आपको कोई कंफ्यूजन रहता है, इसके लिए इन्होंने क्या कहा है कि एक बार जब आपका बाईस तेईस मई से ट्वेंटी थ्री मई से स्टार्ट हुआ है, ट्वेंटी थ्री मई से आपका एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ है, उसके बाद ये बारह जून तक चलेगा। तो जब आप सारे लोग अप्लाई कर लेंगे उसके बाद जब ये लोग आपके लिए कॉल लेटर भेजेंगे, कॉल लेटर जो कि आपका मेल पे आएगा लगभग लगभग और एड्रेस पे भी आ जाता है, बाय पोस्ट भी आ जाता है, तो उसमें क्या होगा कि जब वो आएगा ना कि हाँ भाई किसका एग्जाम सेंटर कहाँ है, आपका रोल नंबर क्या है, कॉल लेटर आएगा, उस टाइम पे आपकी जो एप्लीकेशन आईडी जो आपने बनाई है, जिस आईडी को बना करके आपने अप्लाई किया है, उसी आईडी से उनकी वेबसाइट पे लॉगिन करेंगे तो आपको एक प्रैक्टिस पेपर मिलेगा। वो practice paper same to same वैसा ही होगा, यानी हंड्रेड क्वेश्चन होंगे और आपका एक सौ बीस मिनट में करना होगा, ऑनलाइन होगा। तो ये आपकी प्रैक्टिस के लिए अच्छी चीज़ है, आपको सिलेबस का भी आइडिया रहे, लगेगा इससे और क्वेश्चन का लेवल का भी आइडिया लगेगा। हालांकि इन्होंने एक टर्म एंड क्लॉज इसमें ऐड कर दिया है कि भाई प्रैक्टिस पेपर जैसा होगा वो कोई कंपलसरी नहीं है कि जो ओरिजिनल पेपर है ओरिजिनल पेपर का पैटर्न और स्टैंडर्ड यानी उसी लेवल का हार्ड होगा या उससे थोड़ा सा इजी होगा, ये कोई फिक्स नहीं हो जाता है, वो चेंज हो सकता है, डिफरेंस हो सकता है। लेकिन चलिए ठीक है, प्रैक्टिस के लिए मिलेगा और बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि उसमें वो सीजीएल का पूछेंगे और बाकी जगहों पे बाकी चीज़ पूछ लेंगे, लगभग लगभग उतना ही रहेगा। ये तो एक जितना भी बोर्ड है ना, जितना भी बोर्ड है वो क्या करती हैं कि एक अपना सेफ साइड रखती हैं, अपना एक सेफ साइड खेलती हैं कि भाई ऐसा ना हो कि लोग कैंडिडेट कल को जाकर के कोर्ट केस में उलझा दें, इसलिए वो अपने पास सारे अधिकार सुरक्षित रखती हैं कि बोर्ड जो है कभी भी कुछ भी कर सकता है। हालांकि जनरली करते नहीं है।
इसके अतिरिक्त skill test में जाने के लिए आपको पता होगा जो अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं और जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी कैंडिडेट हैं उनके लिए सिक्स इस रिटर्न एग्जाम में 60% मार्क्स स्कोर करना कंपलसरी है, यानी क्वालिफाइंग है। यदि आप 100 में से 60 नंबर लाते हैं तभी आप मेरिट में जा सकते हैं, यानी मेरिट सिर्फ उन्हीं की बनेगी जिनका नंबर 60 से ज्यादा होगा, general candidate and EWS candidate. लेकिन जो S C, S T, OBC है इनके लिए 54% यानी 100 में से 54, जिनका 54 नंबर से ज्यादा है उन्हीं की मेरिट बनेगी। दूसरी बात, यदि सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि 60 में से ज्यादा, 60 से ज्यादा वालों की मेरिट नहीं बनती है, 54 से ज्यादा वालों की, मतलब कैंडिडेट उतने पूरे नहीं हो पाते हैं, तो बोर्ड ने अपने पास ये राइट भी रखा है कि बोर्ड इस नंबर को, इस मार्क्स को, परसेंटेज को क्या कर सकता है, इसे डाउन कर सकता है, इसे नीचे ला सकता है। यानी जनरल के लिए 60 से घटा के हो सकता है 55 कर दे, 50 कर दे, जितने में कैंडिडेट पूरे हो जाए, यानी कट ऑफ कम होने के चांसेस भी रहेंगे। क्योंकि देखिएगा पीआरटी में 70 टीचर की वैकेंसी है और इन्होंने skill test के लिए जो रेशो रखा है उसके हिसाब से ये लोग 108 कैंडिडेट का 108 कैंडिडेट का मेरिट बनाएंगे। इंटरव्यू के लिए, skill test के लिए 108 कैंडिडेट बुलाने वाले हैं लोग पीआरटी के लिए। तो इतनों का थोड़ा सा मुश्किल रहता है, हो भी सकता है, क्योंकि इसमें ज़्यादातर सीडीपी वगैरह चीज़ें हैं नहीं, जीके वगैरह चीज़ें ज़्यादा रहेंगी तो लोग स्कोर भी करेंगे, ठीक है ना। तो ये होगी हमारी बातें। और नेगेटिव मार्किंग है नहीं, ये आपको बता दिया है मैंने। इनका जो skill test होगा, एग्जाम भले ही दिल इंडिया के अलग अलग सेंटर्स पे हो, लेकिन जो skill test होगा भाई, skill test इनका जो हेडक्वार्टर है मुंबई के अनुशक्ति नगर में बार्क का, वहीं पर होगा skill test. यानी आप चाहे तमिलनाडु के कैंडिडेट हैं, चेन्नई के कैंडिडेट हैं, या आप मुंबई के ही कैंडिडेट हैं, या फिर आप राजस्थान से, पंजाब से, कहीं से भी अप्लाई कर रहे हैं, आपको skill test देने के लिए मुंबई ही जाना पड़ेगा। तो इसके लिए थोड़ा सा मेंटली प्रिपेयर रहें, घूम फिर करके आए, बढ़िया रहेगा। और वेटिंग लिस्ट भी आएगी इसमें। इसके अतिरिक्त यदि कोई कैंडिडेट ऐसा हो जाता है जिनके मार्क्स बराबर हैं, skill test के मार्क्स नहीं है, आपको पहले बता चुका हूं skill test में क्या होगा, सिर्फ गो एंड नो गो, यानी सिलेक्टेड और not selected. Merit जो सिलेक्शन होगा वो सिर्फ और सिर्फ आपका जो रिटर्न एग्जाम है उसके मार्क्स के बेसिस पे सिलेक्शन होगा। इतना बात आप फिक्स कर लें दिमाग में। जो आपका रिटर्न एग्जाम है उसके मार्क्स के बेसिस पे ही सिलेक्शन होगा। skill test में कोई मार्क्स नहीं मिलने, skill test सिर्फ क्वालिफाइंग है। यदि आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो skill test में आपने बहुत अच्छा किया, ये सिर्फ एवरेज करके क्वालिफाई करके कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है।
अब हम बात करते हैं मेनली skill test के बारे में कि skill test क्या होता है। इन्होंने देखिए इस बार तो skill test में ज़्यादा डिटेल में बताया नहीं है कि skill test क्या है, लेकिन जिस टाइम मैं और मेरे साथियों का था उस टाइम ये सत्रह की बात है, तो उसमें क्या हुआ था, दो skill test दो पार्ट में डिवाइडेड था। टाइम भी है आपका, जब रिटर्न क्लियर हो जाएगा ना, और skill test के लिए आपके पास एक एप्लीकेशन आएगा, आपकी मेल आईडी पे आएगी वो, तीन चार पेज का रहता है, उसमें आपको डिटेल भर करके और फिर वो skill test के टाइम पर ले जाना होता है। तो उस टाइम पे उसका फॉर्मेट आपके सामने बताए, बता देंगे लोग कि किस फॉर्मेट में skill test लिया जाएगा। तो उस टाइम पे दो पार्ट में डिवाइडेड था, एक तो था टीचिंग का सेक्शन था, मतलब पहले आपको टीचिंग करके दिखानी थी, यानी इसमें आपका टीचिंग स्किल चेक किया जाता था, और दूसरा जो था वो आपका पर्सनैलिटी टेस्ट था। टीचिंग स्किल में कई सारी जो लड़कियां थी, फीमेल कैंडिडेट थी, उनको हम देख रहे थे, क्योंकि हम, हमारा तो तीन चार लड़कों का ग्रुप था, तो हम लोग तो ऐसे ही चले गए थे उठ फुट के कि भाई जो भाई जो होगा देख लेंगे वहीं पे, है ना। लड़कों का थोड़ा ऐसा रहता है, हमारा था कि भाई कमरे में कुछ होगा या फिर बोर्ड पे ड्राइंग कर करके हम वहाँ पे पढ़ा देंगे, गिनती पढ़ानी होगी, आम केले ड्रॉ कर करके पढ़ा देंगे बोर्ड पे, टीएलएम नहीं ले जाएंगे। लड़कियां हमने देखा कि गर्ल्स जो थी वो टीएलएम बना के ले गई थी। तो टीएलएम आप भी ले जा सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे जब आपका रिटर्न क्लियर हो जाएगा तो हम उसके बारे में बात करेंगे। टॉपिक क्या रहेगा पढ़ाने का, टीचिंग स्किल चेक करने के लिए टॉपिक कई बार तो क्या होता है कि बोर्ड ही देता है। देखिए इंटरव्यू बोर्ड चाहे इसका हो या केवीएस का हो या नवोदय का हो, इंटरव्यू बोर्ड कभी भी कैंडिडेट को परेशान नहीं करता। हालांकि यूपीएससी आईएएस का रिजल्ट आया आज, तो आईएएस का जो इंटरव्यू बोर्ड है वो भी परेशान नहीं करता, काफी हेल्पफुल रहते हैं, आपको स्ट्रेस नहीं होता बिल्कुल भी वहां पे। ठीक, पहली बात। दूसरी बात, कई बार क्या होता है बातों बातों में टॉपिक वही लोग दे देते हैं कि ये टॉपिक पढ़ के पढ़ा के दिखाओ, या फिर आपको कह दिया जाएगा कि सेकंड क्लास का एक टॉपिक पढ़ के दिखाओ, पढ़ा के दिखाओ, थर्ड क्लास का कोई टॉपिक पढ़, पढ़ा के दिखाओ। तो ये आपके पास क्या होना चाहिए उस टाइम पे आपको पता होना चाहिए कि किस क्लास में, जैसे दो नंबर का जोड़ किस क्लास में है, तीन अंकों की संख्या का सब्ट्रैक्शन किसमें है, टेबल्स कौन सी क्लास में किस लेवल के टेबल्स आनी चाहिए। पहली क्लास के बच्चों को बीस तक का टेबल तो नहीं आएगा, तो ये जानकारी आपके पास होनी चाहिए, तभी आप वहां पे उस हिसाब से कंटेंट डिलीवर कर पाएंगे। इसके अतिरिक्त टीचिंग स्किल में जो मेनली आपका यूज होता है, एक तो आपका कम्युनिकेशन यूज होता है। तो कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन को मैंने आपको बता रखा है कि आप लोग क्या करें भी कि बढ़िया तरीके से थोड़ा सा इंग्लिश प्रैक्टिस करके रखेंगे। बहुत हाई फाई इंग्लिश नहीं चाहिए, लेकिन बहुत ऐसा भी ना हो कि इंग्लिश का प्रयोग कर रहे हो, हिंदी इंग्लिश मिला मिला के काम चलेंगे, वो आपके लिए नेगेटिव जाएगा। क्योंकि आपको बता रखा है मैंने, एटॉमिक एनर्जी एजुकेशन सोसाइटी एक ऐसा बोर्ड है जहां पर मतलब ये नहीं है कॉलोनियों के बच्चे नहीं है वहां पे, गांव के बच्चे नहीं है। एटॉमिक डिपार्टमेंट, आप अपने आप सोचिए साइंटिस्टों का डिपार्टमेंट है, वहां पे जो क्लर्क है ना, क्लर्क का आईक्यू भी सोच सकते हैं।
तो उन्हीं के बच्चे हैं वहाँ पर, उसी डिपार्टमेंट के जो पेरेंट्स उनके बच्चे हैं। तो टीचर्स का लेवल भी वो लोग चाहते हैं कि थोड़ा सा कम्युनिकेशन स्किल बढ़िया, पर्सनैलिटी, ये सारी चीज़ें बढ़िया होनी चाहिए ताकि उनके बच्चे बढ़िया तरीके से डेवलप कर सकें आगे चल के। सबसे ज़्यादा आपको काम करना है ब्लैक बोर्ड स्किल पर। ब्लैक बोर्ड स्किल पे आपको क्या क्या डेट, डे, क्लास, टॉपिक, ये सारी चीजें जरूर मेंशन करनी। आप ऐसा ना सोचें अरे दो मिनट के लिए पढ़ाना है, दो मिनट के लिए तो ब्लैक बोर्ड का यूज करना है, क्या क्लास लिखें, क्या टॉपिक लिखें, क्या डेट डालना, छोड़ो डायरेक्टली पढ़ाना शुरू कर देना। नो, जो ब्लैक बोर्ड स्किल का मेजर पार्ट है आपका डेट, डे, क्लास, टॉपिक। इसके अतिरिक्त जो एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है वो भी ध्यान रखिएगा कि यदि आपका इंटरव्यू खत्म हो जाता है और आपने बोर्ड पे कुछ काम किया है तो जाने से पहले बोर्ड को साफ जरूर करें। आपको लग रहा होगा ये सारी फालतू बातें हैं, लेकिन इन्हीं सब चीजों के वहां पे मार्क्स हैं। मार्क्स आपको नहीं बताए जाएंगे, लेकिन क्वालिफाई एंड डिस्क्वालीफाई वो भी तो मार्क्स, आप इंटरनल मार्क्स तो देखते होंगे ना, कमिटी जो है, टीम है, वो मार्क्स देख करके क्वालिफाई नॉट क्वालिफाई करती होगी। एंगल 45 डिग्री एंगल पे खड़ा होना है बोर्ड पे, वो भी आपको पता होना चाहिए। हैंडराइटिंग साफ होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा सुंदर ना हो चलेगी, लेकिन साफ होनी चाहिए, पढ़ने में आना चाहिए। पोएम्स आपको हर क्लास की एक एक पोएम हिंदी इंग्लिश की पता होनी चाहिए। लेकिन सबसे अच्छा रहेगा टीएलएम होने से अच्छा है कि आप माइंड को इस तरीके से प्रिपेयर करके जाएं कि वहां पे ऑन the spot चीजों को, जो रिसोर्सेस हैं उन रिसोर्सेस को यूज करना शुरू करें। मेरे साथ एक था, उसने क्या किया था कि <clears throat> काउंटिंग सिखानी थी, उसने इंटरव्यू नहीं करना था, वो नेगेटिव था, वो सिलेक्ट भी नहीं हुआ था। तो इंटरव्यू के <laughs> चार लोग थे पैनल में, और उन चारों के पेन लेकर के उनसे वो वो प्लस माइनस सिखाने लगा कि सर दो पेन आपके, दो पेन आपके, देखो चार पेन हो गए। तो बोर्ड वहां पर क्या होता है, बोर्ड आपको वहां डायरेक्टली कुछ नहीं बोलेगा, बोर्ड आपके साथ हंस भी लेगा, बोर्ड मेंबर्स जो हैं हंसेंगे, एंजॉय भी करेंगे, लेकिन जब मार्किंग नहीं देंगे आपको, क्योंकि आपको एक बेसिक हवा में नहीं बहना, आपको बहकाएंगे, आपको नहीं बहकना है, प्रोफेशनलिज्म दिखाना है, आप कितने प्रोफेशनल हैं, कितने मैनर्ड हैं, ये वहां पर शो करना है, क्योंकि यही वो चेक करने के लिए बैठे हुए हैं। यदि आपके साथ कंधे पर हाथ रख करके हंस दिए, इसका मतलब सिलेक्शन नहीं है, ठीक है। पर्सनालिटी टेस्ट में क्या था मेरा हम, और हम लोगों का, हमें एक एक इमेज दिया गया था। मेरा जो था कि एक बूढ़ा था, अंधेरे रूम में, अंधेरे रूम में शीशा देख करके वो अपने बालों को पेंट कर रहा था, कलर कर रहा था। तो इसके ऊपर रिलेट करके मुझे बताना था वहां पर कि इस पिक्चर में, इस इमेज में क्या किया जा रहा है, क्या है इसमें, तो मुझे बताना था।
ठीक है ना? तो आपको दो तीन मिनट बोलना होता है उसके ऊपर। तो आपने उसको किस तरीके से इंटरप्रेट किया, वो आपकी पर्सनैलिटी के बारे में, आपकी क्रिएटिविटी के बारे में बताएगा कि आप कितना ज़्यादा सोच पाते हैं, आपकी थिंकिंग कितनी ज़्यादा एक्टिव है। तो इस चीज़ के मार्क्स हैं। इसके अतिरिक्त मुझसे जो पूछा गया था, होली के बारे में पूछ लिया गया था कि नहीं, दिवाली, दिवाली था कि हिंदी महीने के अनुसार, हिंदी महीने के अनुसार किस तिथि को दिवाली मनाई जाती है। तो अपने कंट्री के पर्व त्योहार इन सब चीज़ों के बेसिकली पता होना चाहिए, तभी आप बच्चों को बता पाएंगे। तो ये सारी बातें थी। बाकी और भी कुछ आप जानना चाहते हो इसके बारे में तो मेडिकल टेस्ट भी होगा इसके बाद, आपका स्किल टेस्ट क्लियर हो जाएगा, फिर आपका मेडिकल टेस्ट भी होगा। और यदि कोई क्वेरी है तो आप उसमें कमेंट सेक्शन में डाल दें, तो जो ज़्यादातर क्वेरी होगी उनको लेकर के या तो हम एक अलग से वीडियो बना देंगे या फिर आपके कमेंट सेक्शन में ही आपकी क्वेरी का जवाब दे दिया जाएगा। दोनों में जिस तरह की जो सुटेबल होगा, क्योंकि टाइम की थोड़ी शॉर्टेज रहती है। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें आप लोग। Future Times teaching, Future Times coaching पे जाएंगे तो वहां पर तो सीडीपी की क्लासेस चलती चलती है मेरी। फ्यूचर टाइम्स टीचिंग पर भी कई सारे वीडियो डली हुई हैं, कई सारे हमारे जो स्टूडेंट हैं पुराने डी ट्रिपल एस बी के, इन सब के इंटरव्यू डले हुए हैं। मेरे खुद का इंटरव्यू डला हुआ है कि सीटेट में सीडीपी में थर्टी में थर्टी केस लाए हैं। तो बहुत सारा कंटेंट है, टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे, बातचीत करते रहेंगे। इस regarding atomic energy education society को लेकर के किसी तरह का कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट कर दें। और सिलेबस को लेकर के हम जल्दी एक वीडियो लेकर आएंगे आपके सामने, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को लेकर के वो भी प्रैक्टिस आपके सामने चलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो वीडियो आप तक पहुंचती रहेगी और आप लगातार इस डायरेक्शन में काम कर पाएंगे। चलिए ठीक है दोस्तों, thank you.